यदि आप BA 1st year के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं और आपका सब्जेक्ट एजुकेशन यानी कि shiksha shastra है, तो आप सही वीडियो पे क्लिक किए हैं, सही वीडियो को देखने के लिए आए हैं, क्योंकि इसी वीडियो को देखने के बाद कोई आपको इधर-उधर भटकने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ना कोई अन्य वीडियो को देखने की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि पूरा का पूरा आपको मटेरियल यहीं पर मिलेगा। ये एक तरीके से महासंग्राम वीडियो होने वाली है। इस वीडियो में आपको most important question and answer दोनों बताएंगे कि कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस बार आपकी परीक्षा में आने वाले हैं और कौन-कौन से परीक्षा में पिछले साल पूछे गए, उसमें से कौन-कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं। क्वेश्चन आंसर की पीडीएफ पूरा का पूरा पैकेज यहां पर आपको मिलने वाला है, तो एंड तक वीडियो को जरूर देखते रहिएगा ताकि आपको पूरी सफलता मिल सके। मेरा मकसद यही है कि आपको जो हम नॉलेज दे रहे हैं, आपको जो हम वीडियो में क्वेश्चन आंसर दे रहे हैं, वो आप तक पूरे के पूरे पहुँचे। ये नहीं कि आप वीडियो में बीच में अधूरा छोड़ के चले जाते हैं, दूसरी वीडियो देखने चले जाते हैं। कम से कम पूरा वीडियो देखिए, जो हम आपको नियम कानून बता रहे हैं उसको फॉलो करें। मुझे उम्मीद है और आपको भी मैं दिलासा दिला रहा हूं कि आपको पूरी सफलता मिलेगी, लेकिन पूरा वीडियो को देखा करिए, ठीक है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पूरी जानकारी यहाँ पर आपके समस्त प्रस्तुत है। आपका BA 1st year का फर्स्ट सेमेस्टर है, shiksha shastra सब्जेक्ट है, प्रश्न पत्र का नाम शिक्षा की औपचारिक रूपरेखा है, यानी कि कंसेप्चुअल ऑफ, ठीक है, कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ एजुकेशन, ये प्रश्न पत्र का नाम है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन आंसर वाले सीरीज पे हम आते हैं आप सभी को। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे कि shiksha shastra किसे कहते हैं, या फिर शिक्षा का अर्थ बताइए, या फिर शिक्षा की परिभाषा दीजिए। ऐसे आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। पहले तो आपको शिक्षा किसे कहते हैं या फिर शिक्षा का अर्थ तैयार कर लेना है, फिर shiksha shastra की परिभाषा आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। और shiksha shastra की आवश्यकता क्यों है, शिक्षा की आवश्यकता क्यों है, ये आपको तैयार करना है, ठीक है। शिक्षा का अर्थ जानते हैं तो शिक्षा का सिंपल सा अर्थ है, ठीक है, संकुचित अर्थ में वह शिक्षा जो बालक के जीवन काल में एक निश्चित समय से प्रारंभ होकर एक निश्चित समय पर समाप्त हो जाती, वह शिक्षा संकुचित शिक्षा, ठीक है, वह शिक्षा संकुचित अर्थ के अंतर्गत मानी जाती है। यह पूर्ण रूपेण विद्यालयों में प्राप्त होती है। एक निर्धारित पाठ्यक्रम बालक द्वारा निर्धारित समय सीमा में पढ़ा जाता है और शिक्षक द्वारा पढ़ाया जाता है। यह शिक्षा पूर्व योजना के अनुसार चलती है। इस प्रकार से सामान्य रूप से कहा जा सकता है कि विशेष प्रकार की पुस्तकें पढ़ना ही शिक्षा है, ठीक है। अलग-अलग हमारे समाजशास्त्री, अलग-अलग जो विद्वान हैं उनके अनुसार अलग-अलग शिक्षा की परिभाषाएं हैं, ठीक है। लेकिन एक सामान्य परिभाषा यहाँ आपके समक्ष प्रस्तुत है। यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि यह शिक्षा पूर्व योजना के अनुसार चलती है, यानी कि पहले पे जो योजना बनाई गई उसी के हिसाब से चलती है, ठीक है। तो इस प्रकार से सामान्य रूप से ये आप कह सकते हैं कि हम बहुत सारे प्रकार की पुस्तक, बहुत सारे विशेष प्रकार की जो बुक है, ठीक है, पढ़ते हैं, उसी को पढ़ना ही शिक्षा है, ठीक है, ये आप कह सकते हैं। या फिर यहाँ पर जिस हिसाब से परिभाषा प्रस्तुत की गई है उस हिसाब से मैं आपको बता दूं कि जैसे कि मान लीजिए कि कोई छोटा बच्चा है, ठीक है, मान लीजिए कि स्टार्टिंग जब चौ-, चौथी, ठीक है, चौथी मतलब कि एज में आता है या फिर पाँचवीं ठीक है, कि एज में आता है बच्चा तब उसको स्कूल के लिए लोग बच्चे मतलब पेरेंट्स भेजते हैं, ठीक है। तो वो जब भाई स्कूल में जाता है तो उसका जो नाम है, हम केजी नर्सरी नहीं लेंगे, सीधा यहाँ पर हम फर्स्ट क्लास से बात करेंगे, ठीक है। वो क्लास एक में, फर्स्ट क्लास में दिया गया जिसको कक्षा एक बोलते हैं, ठीक है। तो कक्षा एक कितने साल का होता है? तो भैया कक्षा एक एक साल का होता है, ठीक है, ओके। और उसमें कक्षा एक में जो जो सब्जेक्ट हैं जो भी हों भाई, हिंदी, इंग्लिश या फिर थोड़ी बहुत, ठीक है, मैथमेटिक्स जो भी हो, ठीक है, तो वो आपको पढ़ाया जाएगा। तो भैया जो कक्षा एक का सिलेबस है वो सभी छात्रों के लिए एक ही है, ठीक है, उस स्कूल में जिस स्कूल में बच्चा पढ़ रहा है, ठीक है। तो वही यहाँ पर कहा गया है, ध्यान से सुनेंगे कि बालक के जीवन काल में एक निश्चित समय से प्रारंभ होकर, मतलब कि ये जो शिक्षा है वो एक निश्चित समय से प्रारंभ होकर एक निश्चित समय पर ही समाप्त होती है, ठीक है। एक जो ड्यूरेशन होता है इंसान का, तो भाई बच्चा जब चौ-, चौथी, ठीक है, चौथी उम्र में, पाँचवीं उम्र में आता है एज में, और उससे लेकर करीब करीब 25 से 26 के बीच बीच में उसके सारे एजुकेशन कंप्लीट हो जाते हैं, लगभग लगभग ऐसा एवरेज माना जाता है, वरना आज लोग 32-33 साल के भी हो रहे हैं तब भी वो पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे, ओके। यह पूर्ण रूपेण विद्यालय से प्राप्त होता है, जो शिक्षा है ये विद्यालय से प्राप्त होती है ज़्यादातर, ठीक है। और एक निर्धारित पाठ्यक्रम, भैया आपको जैसे कि आप मान लीजिए कि एक निर्धारित पाठ्यक्रम होता है कि भैया आपको 10 लेसन है भैया शिक्षा शास्त्र में, वही 10 लेसन आपको बीए फ़र्स्ट ईयर के, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर में आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो एक निश्चित पाठ्यक्रम हो गया। और बालक के द्वारा मतलब कि एक पाठ्यक्रम निश्चित होता है, ठीक है, उसी समय में पढ़ाया जाता है। जो भाई, भाई आपका बीए फ़र्स्ट ईयर जो है वो कितने साल का होता है, एक साल का होता है, ठीक है। तो आपके वही एक साल में सेमेस्टर आपका छः महीने का होता है, ठीक है। तो छः महीने यानी कि फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में छः महीने आपको वो पूरा का पूरा दस जो सिलेबस वो पढ़ाया जाएगा और एक निश्चित टीचर के माध्यम से, ठीक है, शिक्षक के द्वारा वो पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो यही जो पूरी प्रक्रिया इसी को हम शिक्षा कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आप इस शिक्षा के बारे में लिखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो ध्यान से तैयार कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि भाई यही सिलेबस का नाम है, इसलिए हमने इस पर ज़्यादा फोकस किया है और ज़्यादा टाइम आप लोगों को हमने इस पर आप लोगों के लिए व्यक्त किया है, ठीक है। तो इसी के अंतर्गत आपका शिक्षा की प्रकृति के बारे में भी आ जाएगा, ठीक है। ये पढ़ लेंगे, पूरा का पूरा क्वेश्चन है, ठीक है। शिक्षा के कारक कौन कौन से, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। लेकिन जो सबसे पहले महत्वपूर्ण वो शिक्षा वाला ऊपर वाला क्वेश्चन था, ठीक है। उसके अलावा ये भी देखने को मिल सकता है, ये भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। और अगला प्रश्न है जो कि कई बार परीक्षा में रिपीटेड है कि शिक्षा के वैयक्तिक, ठीक है, वैयक्तिक और सामाजिक उद्देश्य एक दूसरे से पूरक है, व्याख्या कीजिए। कई बार परीक्षा में आ चुका है, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। कुछ उद्देश्य है, जैसे कि पहला उद्देश्य है कि व्यक्ति के सामाजिक उद्देश्य एक दूसरे के पूरक हैं, ठीक है। दूसरा है कि शिक्षा और शिक्षा व्यक्ति और समाज दोनों के हित के लिए है। तो भैया शिक्षा जो है ना वो व्यक्ति के लिए तो हित है भाई, कोई इंसान पढ़ेगा लिखेगा तो उसका जो मतलब कि फ्यूचर है वो ब्राइट होगा। मतलब कि अगर आप शिक्षा से जुड़े रहेंगे, शिक्षा के बारे में जानेंगे, तभी तो आप सभी को समझ पाएंगे कि भैया बाकी में कैसे बोला जाता है, कैसे बैठा जाता है, कैसे कहीं पर जाया जाता है, कैसे कोई नौकरी के लिए फॉर्म अप्लाई किया जाता है, कैसे उसमें ज्वाइनिंग होती है, ये सब आप कब जान पाएंगे? जब आप पढ़ेंगे, शिक्षा ग्रहण करेंगे तभी तो। और शिक्षा व्यक्ति के लिए तो ज़रूरी हो, साथ साथ समाज दोनों के लिए भी ज़रूरी होती है, ठीक है। समाज में अगर आप मान लीजिए कि किसी समाज में बैठ गए आपने और आपको शिक्षा के बारे में नहीं मालूम है, या फिर उस समाज में किसी को नहीं मालूम है कि समाज में कैसे बर्ताव करना चाहिए, कैसे एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए, कैसे एक दूसरे के ठीक है सुख दुख में साथ देना चाहिए, तो वो क्या है, वो फाल मतलब कि फिर एक तरीके से बेकार है। अगर आपको समाज, ठीक है, कि शिक्षा और व्यक्ति की शिक्षा जो होती है वो मतलब शिक्षा जो होती है वो व्यक्ति के लिए भी ज़रूरी है और समाज के लिए भी ज़रूरी है, ठीक है। तो अगर समाज में अगर मान लीजिए शिक्षित लोग नहीं रहेंगे तो एक तरीके से समाज पूरी तरह गंदा रहेगा, ठीक है। गंदा का मतलब ये कोई भाई सुख दुख में कोई हेल्प ही नहीं करेगा, कोई किसी की ज़रूरत है कुछ कुछ चीज़ की, या फिर एकजुट कोई मान लीजिए समस्या आ गई तो उसका सामना भी नहीं करेंगे भाई, एकता ही नहीं रहेगी, शिक्षा ही नहीं तो एकता कहाँ पे रहेगी। अरे बोलेंगे हटो मुझसे क्या मतलब, मरता है तो मरने दो, मैं तो भाग के निकल रहा हूँ, ठीक है। ये वाले का मान लीजिए कि आपके शहर में गांव में आग लग गई पड़ोस में, तो आप क्या करेंगे? अगर शिक्षित इंसान है तो ये कोशिश करेगा कि भैया हम भी बच जाएं, पास में हमारे जो पड़ोस वाले हैं जो हमारे आसपास वो भी, उनको भी हम आसानी से सही माध्यम से सही जरिए से उनको बाहर निकाल ले चलें, ठीक है। सभी को बता दें कि भैया चलो। और जो लोग शिक्षित नहीं वो क्या करेंगे, आग लग जाएगी तो पड़ोस वालों को बताएंगे भी नहीं, वो कहेंगे कि जिसको जलना है जलने दीजिए, अपने घर के जितने भी लोग सदस्य हैं उन सामान है उसको बटोरो और भागो यहाँ पे, ठीक है, किसी को आस पास पड़ोस में मत बताओ। तो ये होते अशिक्षित के लक्षण कुछ होते। तो ये मैंने आपको सिंपल सी परिभाषा दी है, हालांकि ऐसा ही होता भी है, आज भी होता है जो लोग अशिक्षित होते हैं, ठीक है। हालांकि कई सारे ऐसे लोग जो शिक्षित होते भी ऐसे कदम उठाते हैं, लेकिन उनकी संख्या कम है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे इसके बारे में। सामाजिक परिवर्तन बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, तो ध्यान से इसको तैयार कर लेंगे। और मैं आपको बता, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अगर आप कोई चीज़ शिद्दत से, कोई चीज़ अगर शिद्दत से चाहेंगे या फिर शिद्दत से आप तैयारी करेंगे अपने एग्जाम की, तो मुझे पूरा भरोसा है कि आप सफल होंगे। और आपको भी मैं भरोसा दिला रहा हूँ कि अगर आप चीज़ कुछ भी शिद्दत से पढ़ेंगे, शिद्दत से तैयारी करेंगे, शिद्दत से आप लोग उसको समझेंगे, तो पूरी आपको सफलता मिलेगी आपके परीक्षा में फिर किसी भी चीज़ में, ठीक है। तो इस बात को ज़रूर ध्यान रखेंगे आप लोग हमेशा, ठीक है। ओके, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ज़्यादा हम आप पास इसमें एक्सप्लेन करने, भाई हमने क्या किया एग्जाम से पहले दो तीन महीने से पहले से हम वीडियो बना रहे हैं, तो पहले वाली वीडियो में एक्सप्लेनेशन करते थे, लेकिन अब क्या है समय ज़्यादा रहता नहीं, तो हम आपको most important question and answer provide करा देते हैं। उसके जो मुख्य तथ्य होते हैं वो हम आपको बता देते हैं कि ये भैया तैयार कर लीजिए, और और एकदम सरल भाषा में प्रस्तुत कर देते हैं। तो हाई लेवल का प्रश्न है तो वो तैयार करके जाएंगे, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन भैया कह रहा है कि राष्ट्रीय एकता के महत्व को स्पष्ट कीजिए। तो राष्ट्रीय एकता बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार रिपीटेड, तो इसके बारे में आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। और वहीं पर डॉक्टर राधा कृष्णन ने कहा कि भैया राष्ट्रीय एकता के बारे में इन्होंने कुछ बताया है, चलिए जान लेते हैं कि राष्ट्रीय एकता एक ऐसी समस्या है, राष्ट्रीय एकता एक ऐसी समस्या है जिससे सभ्य राष्ट्र के रूप में हमारे अस्तित्व का घनिष्ठ संबंध है, ठीक है। अगर राष्ट्रीय एकता है, ठीक है, तो राष्ट्रीय एकता से आप कुछ भी पॉसिबल कर सकते हैं, ठीक है, वो कुछ किसी भी क्षेत्र में हो सकता है। भाई हमारा राष्ट्र एक ही है, राष्ट्र में जितने भी लोग हैं वो एक ही, मतलब कि जो लीगली है वो सही चाहें कि भाई हम एक होकर किसी चीज़ का सामना करेंगे तो बिल्कुल कर ले जाएंगे, ठीक है। आप लोग जानते भी हैं कि एक इंसान से कुछ भी नहीं होता, अगर वही चीज़ ग्रुप में मिल जाए तो कोई काम, मान लीजिए कि एक इंसान, मान लीजिए कि एग्जाम्पल के लिए बोल लेते हैं कि एक घर बनाने में मान लीजिए कि दस मिस्त्री लगे हुए हैं, ठीक है, और बीस लेबर लगे हुए हैं, ठीक है, तो उस काम को कितने दिन में कर पाएंगे? शायद एक अच्छा खासा करने में महीने दो महीने दो महीने लग जाएगा, लेकिन उसमें संख्या ज़्यादा हो जाए, ठीक है, और मान लीजिए कि चालीस मिस्त्री हो जाए, पचास साठ लेबर हो जाए, तो उस काम को शायद पंद्रह से बीस दिन के अंतराल ही ख़त्म किया जा सकता है, ठीक है। तो वो हो गई एक तरीके से एकता का एग्जाम्पल, हालांकि पूरी की पूरी एकता नहीं। एकता का मतलब ये हुआ कि जो चीज़ हम लोग एक साथ एकजुट मिलकर कोई चीज़ की हम आ, किसी चीज़ को मान लीजिए हमारी मांग है तो उसको हम पूरा करने के लिए एकजुट होकर किसी चीज़ को करें, या फिर किसी चीज़ को हमें मान लीजिए बहिष्कार करना है तो एकजुट होकर करें। तो इस प्रकार आप इसके बारे में लिखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, कई बार रिपीटेड एग्जाम है तो ध्यान रखेंगे। और अगला क्वेश्चन गारंटी वाला है जो कि हंड्रेड परसेंट आता ही आता परीक्षा में, और इस बार भी पूरी की पूरी गारंटी ले रहा हूँ इस क्वेश्चन की। मान लीजिए गालियाँ दीजिए अगर ये प्रश्न नहीं आएगा आपकी परीक्षा में तो कुछ भी बक दीजिएगा, मुझे पूरा का पूरा मुझे मंजूर है, लेकिन इस प्रश्न का उत्तर जरूर तैयार करके जाइएगा, क्योंकि ये पिछले जब से मैं समझता हूँ तब से ये प्रश्न आ रहा लगातार परीक्षा में। औपचारिक तथा अनौपचारिक, पहले तो आपको तैयार कर लेना कि औपचारिक शिक्षा क्या होती है, औपचारिक शिक्षा की विशेषताएं, उसके बाद अनौपचारिक शिक्षा क्या होती है, अनौपचारिक शिक्षा की विशेषताएं, फिर आपको तैयार कर लेना औप, ठीक है, औपचारिक तथा अनौपचारिक शिक्षा में डिफरेंस, बस आपके पक्के हो जाएंगे, कम से कम पाँच से आठ नंबर पक्के हो जाएंगे, ठीक है। तो औपचारिक शिक्षा में होता यह है कि यह परिमित, सीमित तथा विद्यालयी जीवन में बंधी हुई है, जबकि अनौपचारिक जो होती है यह अपरिमित, असीमित तथा कामकाजी जिंदगी में गुथी हुई होती है। मतलब कि इसमें क्या होता है भाई, आप विद्यालय से किसी चीज़ को ग्रहण करेंगे और इसमें क्या है, कामकाज के माध्यम से आप उसमें लगेंगे, उसी में से जो आएगा वही आप लोग समझ पाएंगे। बस प्रवेश तथा निकास के कुछ बिंदु इसमें निहित हैं, और जबकि अनौपचारिक शिक्षा में यह होता है कि प्रवेश तथा विकास के प्रतिबंधों में मुक्त होती है। मतलब कि इसमें क्या होता है भाई, आप स्कूल जाएंगे, पढ़ने जाएंगे औपचारिक शिक्षा में, तो एक भाई एक लिमिट रहेगा कि भैया आपकी जो क्लास है वो मतलब इस विद्यालय खुलेगा नौ बजे से लेकर भैया नौ बजे से खुलेगा, उसके बाद ये तीन से चार बजे ही बंद होगा।
ठीक है, तो इसमें मतलब वही बताया जाए, प्रवेश आपका जो होगा नौ बजे होगा और आपका जो निकलने का समय होगा विद्यालय को तीन से चार बजे, जितने भी छुट्टी हो, ठीक है आपकी, ठीक है। तो ये होता है औपचारिक शिक्षा में। जबकि अनौपचारिक शिक्षा में क्या होता है, ये मुक्त होते हैं, चाहे जब आइए पढ़िए, जब मन हुए न पढ़िए, या फिर आप कुछ करिए, या फिर किसी चीज़ से भी संबंधित। अनौपचारिक शिक्षा मतलब हो गया इसमें कोई भी कंडीशन नहीं है, ठीक है, आप कुछ करें या फिर ना करें, कहीं भी जाएँ, कहीं पर क्या करें, कुछ भी एनीथिंग, ठीक है, इसमें कोई प्रतिबंधन नहीं है, मुक्त है पूरी तरह से। और अगला जो औपचारिक में कहा गया है कि भैया औपचारिक शिक्षा में कि यह शिक्षा नियुक्त नौकरी तथा पद प्रतिष्ठा की अभिप्रेरणाओं से अभिप्रेरित है, जबकि व्यक्तिगत जबकि अनौपचारिक जो शिक्षा है व्यक्तिगत विकास, आत्मसुधार तथा मानवीय संभावनाओं के उन्नयन से अभिप्रेरित है। मतलब कि जो मतलब कि औपचारिक शिक्षा होती है, ठीक है, इसमें मान कोई नौकरी के लिए आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, कोई पद पे आपने अपना जॉब आप पा गए हैं, ठीक है, तो आप ये सब आ जाएगा भैया औपचारिक शिक्षा के अंतर्गत, ठीक है। और सेम आपको अनौपचारिक शिक्षा में इसका रिवर्स हो जाएगा, इसमें व्यक्तिगत विकास मतलब स्वयं के विकास के लिए भगो बस, ठीक है, आत्म सुधार, स्वयं को सुधारो, ठीक है, तो ये सब आ जाएगा इसमें। और औपचारिक शिक्षा में अगला है कि यह ज्ञान की उपलब्ध के, ठीक है, नियुक्तिक लक्ष्यों की ओर उन्मुख करती है, जबकि ये व्यक्तिगत, ठीक है, ध्यान सुनेंगे, ये व्यक्तिगत आवश्यकताओं, वातावरण, सामाजिक उद्देश्य और पारंपरिक संबंधों को समझने और निर्वाह करने की प्रक्रिया है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। ये मान लीजिए किसी पर्सनल इंसान, मान लीजिए जो कॉलेज स्टूडेंट जाता है उससे संबंधित हो गया, और ये जो एक लावारिस स्टूडेंट होते हैं, लावारिस का मतलब ये हो गया जिनके कोई आगे पीछे नहीं है, ठीक है। आगे पीछे का मतलब ये हो कि पापा मम्मी कुछ बोलते नहीं, चाहे राजनीति करें, चाहे वो समाज में जाके कुछ भी करें, एनीथिंग करें, ठीक है, और चाहे जहाँ घूमे, चाहे जहाँ जो कुछ करे, वो वाली इसमें बात हो गई, ठीक है, ओके, मतलब कि बिना घोड़े, बिना लगाम का घोड़ा, ठीक है, ये वाला, और ये आपका औपचारिक, ये लगाम वाला घोड़ा, एक तरीके से इसे समझ सकते हैं। इसी तरह और भी यहाँ पर अंतर दिए गए जो कि आपको तैयार कर लेना, काफ़ी पॉपुलर टॉप लेवल क्वेश्चन कई बार आ चुका है, ठीक है। अगला भैया क्वेश्चन है कि शिक्षा द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना का विकास किस प्रकार संभव है, इसके बारे में बताइए, ठीक है। तो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, कई बार रिपीटेड ये भी क्वेश्चन, इसको भी तैयार कर लें, ठीक है। काफ़ी आप लोगों के लिए हेल्पफुल क्वेश्चन है। इतनी मेहनत से, इतनी हार्ड वर्क करके आप सभी के लिए हम क्वेश्चन आंसर तैयार करते हैं, तो आपकी भी जिम्मेदारी नहीं बनती कि इन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। और ये भी नहीं कि मेरे द्वारा बताए कि क्वेश्चन आए भी ना, लगभग लगभग प्रश्न आते ही आते हैं। ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं सारे के सारे प्रश्न आएंगे, लेकिन कुछ परसेंट आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिलते हैं जो महासंग्राम और जिसमें गारंटी देते हैं उसमें पचहत्तर में से, ठीक है, पचास नंबर के प्रश्न तो आते ही आते हैं मेरे द्वारा बताए, इस बात को भी आप जानते हैं अच्छे तरह से, ठीक है। शिक्षा एक परिवर्तन है, कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि शिक्षा के मॉन्टेसरी पद्धति के गुण दोष बताइए। ये पॉपुलर क्वेश्चन कई बार रिपीटेड है। तो मॉन्टेसरी पद्धति जो है इसके कुछ गुण हैं शिक्षा के, मतलब शिक्षा में मॉन्टेसरी जो पद्धति है इसके कुछ गुण हैं और कुछ इसके दोष भी हैं जो कि आपको जान लेना है। तो गुण में स्वशिक्षण का बल है, नैतिकता का विकास है, रचनात्मक शक्ति का विकास है, पद्धति की वैज्ञानिकता है, स्कूल को घर के रूप से, स्कूल को घर के रूप में मान्यता है, पारिवारिक गुणों का विकास है, मनोवैज्ञानिक शिक्षण विधि है। तो ये सब इसके गुण हो गए और कुछ दोष भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। हमारा उद्देश्य ये भी है कि पता आपका मान लीजिए कल परसों या फिर आने वाले दो चार छः दिन में एग्जाम है और हम आपको दो दो घंटे तीन तीन घंटे की क्लास लगाएं तो वो भी तो मतलब कि एक तरीके से मतलब कि फालतू वाला आप लोगों का टाइम वेस्ट करने वाला बात हो गई। जैसे कि आप पहले तो हम बनाते थे, ठीक है, लॉन्ग वीडियो, ओके। अब इस समय आप सभी की परीक्षाएं लगी हैं, ठीक है, कल परसों फिर आने वाले दिनों में हम तीन तीन घंटे की, दो दो घंटे की, डेढ़ डेढ़ घंटे की वीडियो बनाएंगे तो आपका प्रिपरेशन, अपनी तैयारी कब करेंगे जो हम आपको पीडीएफ देंगे, ठीक है। तो हमारा मेन उद्देश्य यही रहता है कि करीब करीब आपकी पंद्रह से लेकर ज़्यादा से ज़्यादा तीस मिनट तक की वीडियो, कम मतलब कि ज़्यादा से ज़्यादा, वरना हमारी वीडियो ज़्यादा ज़्यादा बीस बाईस मिनट की होती है। उसी के अंदर हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से हैं और कौन कौन से एग्जाम में आने की संभावना है, ठीक है, और आपको कैसे पीडीएफ मिलेगी, ये सब जानकारी हम उसमें दे देते हैं, ठीक है। इतने ही समय के अंदर आपको दो घंटे लेंगे, डेढ़ घंटे लेंगे तो आप तैयारी कब करेंगे, ठीक है। ये मान लीजिए दो चार महीने पहले ये पॉसिबल है कि हम दो दो घंटे की वीडियो बना दें, ठीक है, लेक्चर वाली, ओके, ठीक है। आप समझदार हैं, काफ़ी आप लोग स्मार्ट हैं और टैलेंटेड भी। अगला बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन जो कि आपको तैयार करके जाना, मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये प्रश्न फंसेगा, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे क्या क्या फंसेगा ये बता दे रहा हूँ। राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो कि 2020 में लागू हुई थी, अभी आपको मालूम है, अच्छे से मालूम है, इसके बारे में मुझे बताने की आवश्यकता नहीं, कोविड के समय में, ठीक है। उनतीस जुलाई 2020 को कैबिनेट में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को अपनी मंजूरी दे दी गई थी, ठीक है। इसके साथ ही नई शिक्षा नीति को लेकर जारी इंतजार पूरा हो गया। इस बदलाव का आने वाले समय के शिक्षा पर क्या असर पड़ेगा और इन बदलाव को किस प्रकार या फिर किस रूप में देखा जाएगा, शिक्षा जगत में से मुद्दे पर चर्चा शुरू हो गई थी, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, सबसे बड़ा उदाहरण यही है कि आप बीए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र वीडियो देख रहे हैं ना, तो फर्स्ट सेमेस्टर जो है ना इसी दो हज़ार बाईस बीस से चालू हुआ है, ठीक है, ज़्यादातर यूनिवर्सिटियों में। ये बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। 2020 की जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है, उसी, उसी समय आपकी जो सेमेस्टर प्रणाली परीक्षाएं हैं वहीं से स्टार्ट हुई थी। जो आप इस समय बीए फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर की वीडियो देख रहे हैं ना वीडियो, तो 2020 का ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति का बहुत बड़ा उदाहरण है, क्योंकि तभी से लागू हुआ है। और कुछ राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई जिनके बारे में हम आपको बता दे रहे हैं। पॉइंट को ध्यान से सुनेंगे क्योंकि इस पॉइंट से आप लोगों के करीब करीब 12 से 15 नंबर पक्के होने वाले हैं, कम से कम 10 नंबर तो पक्के ही हो जाएंगे, ठीक, कम से कम। ध्यान से सुनेंगे, राष्ट्रीय शिक्षा नीति, ठीक है, अभी तक जो ज़्यादा मानों में जो ज़्यादा लोग अभी तक जाने वो तीन बार राष्ट्रीय शिक्षा नीति आ चुकी है जब से हमारा देश आज़ाद हुआ है। तो ध्यान से सुनेंगे, प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है वो उन्नीस में डी एस कोठारी की अध्यक्षता में बनी थी। सबसे पहले जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई थी वो उन्नीस सौ अड़सठ में आई थी, इस बात को ध्यान रखेंगे, जो कि डी एस कोठारी की अध्यक्षता में बनी थी, ठीक है। दूसरी शिक्षा नीति जो है वो 1986 में बनी, ध्यान से सुनेंगे, दूसरी शिक्षा नीति जो 1986 में बनी और उन्नीस सौ बानबे में उसमें आवश्यकता अनुसार संशोधन भी किए गए, ठीक है, ओके। अब 34 वर्ष के पश्चात बहुत बड़े विमर्श के बाद उन्नीस सॉरी उनतीस जुलाई 2020 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा तीसरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा की गई। तो इन तीन राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बारे में आपको तैयार कर लेना। पहले तो उन्नीस सौ अड़सठ वाली, दूसरी जो उन्नीस सौ छियासी में बनी और उन्नीस सौ बानवे में कुछ संशोधन हुआ, ये आपको तैयार कर लेना, ठीक है। पहले शिक्षा नीति, दूसरी और तीसरी जो आपकी ये 2020 में आई। इन तीनों राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बारे में आपको अच्छे से पढ़ लेना है, समझ लेना है, क्योंकि इन तीनों राष्ट्रीय शिक्षा नीति में से एक प्रश्न फंसेगा, वो भी कम से कम पाँच से आठ या फिर दस नंबर का, ठीक है। तो आपके ये सिंपल से पक्के हो जाएंगे प्रश्न, और गारंटी वाला क्वेश्चन है, फंसेगा श्योर है। सभी का उत्तर आपका, इन सभी राष्ट्रीय शिक्षा नीति का उत्तर आपको गूगल पे सर्च कर लीजिएगा या फिर बुक सीरीज है तो उसमें पढ़ लीजिएगा, ओके। तो पक्के हो गए आपके आठ से दस नंबर, सिंपल सी बात, ओके। बाद अगला प्रश्न है कि प्राथमिक शिक्षा की आवश्यकताएं, ये पॉपुलर क्वेश्चन तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भैया प्राथमिक शिक्षा की आवश्यकता क्यों है, इसके बारे में तैयार कर लेंगे, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन, कई बार रिपीटेड है। अगला प्रश्न है कि माध्यमिक शिक्षा का उद्देश्य क्यों है भाई, माध्यमिक जो शिक्षा है इसका उद्देश्य क्यों है, माध्यमिक जो विद्यालय बनते हैं, जो प्राइमरी स्कूल बनते हैं, इसके क्या उद्देश्य हैं, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन तैयार कर लेंगे, ठीक है, ओके। प्राचीन, ठीक है, प्राचीन कालीन जो शिक्षा होती है उसके बारे में भी आप लोग को पढ़ लेना है, ठीक है। जो मतलब कि जो गुरु होते हैं पहले के, ठीक है, ठीक है, गुरु और फिर जो छात्र होते हैं, ठीक है, शिष्य और गुरु में अंतर पढ़ लेना है, ठीक है। गुरु और शिष्य एक दूसरे के पूरक कैसे हैं उसके बारे में पढ़ लेना, गुरु और शिष्य, ठीक है, गुरु और शिष्य के बारे में इस बात को ध्यान रखेंगे, गुरु और शिष्य के बारे में अच्छे से पढ़ लेना है। और प्राचीन काल की जो शिक्षा थी उसके बारे में पढ़ लेना, प्राचीन काल के जो गुरु और शिष्य के बीच संबंध थे उसको तैयार कर लेना, ये आते हैं हमेशा, ठीक है। उसके बाद ये भी क्वेश्चन कभी कदार, मतलब कि ये वाला, हाँ ये वाला आपको जरूर देखने को मिलेगा, यूनेस्को वाला, ये पक्का फंसेगा, श्योर है, ठीक है। और एक और क्वेश्चन जो कि हमेशा फंसता है, राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय क्रीड़ा क्वेश्चन, ये भी हमेशा पढ़ता फंसता ही फंसता है, तो इसको भी तैयार कर लेना, ठीक है। ये पूरी की पूरी पीडीएफ जो है इसमें दिए गए क्वेश्चन जो जो मैंने बताया इनको तैयार कर लेना है। बाकी इसके अलावा एक और भी महासंग्राम वीडियो है, ठीक है, और उसकी पीडीएफ भी है, महासंग्राम पीडीएफ। इन दोनों पीडीएफ को, ये वाली आज की इस वीडियो की पीडीएफ और हमने एक से पहले महासंग्राम वीडियो बनाई है उसकी पीडीएफ, दोनों पीडीएफ हम आपको टेलीग्राम व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा देंगे, जो छात्र हमें मैसेज करेंगे, और इनमें दिए गए क्वेश्चन आप लोग पढ़ लेंगे क्योंकि क्वेश्चन आंसर दोनों हैं, तो सिंपल सा तैयार कर लेंगे, सफलता आपके कदम चूमेगी, गारंटी है। जय हिंद।